Hello students, welcome to our channel. आज हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं झारखंड बोर्ड एग्ज़ाम 2022, जो आपका टर्म वन का जो परीक्षा होने वाला है नवंबर नवंबर के महीने में जो होने वाला है, नवंबर या दिसंबर के जो महीने में आपके टर्म वन का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसी का तैयारी हम यहाँ पर करा रहे हैं, ठीक है। अब आप बोलोगे कि सर अभी तक तो सिलेबस मेरा आया नहीं, तो आप तैयारी कैसे करवा दे रहे हैं यहाँ पर? क्योंकि हमको पता है कि टर्म वन में जो क्वेश्चन आएंगे वो एमसीक्यू बेस पर होगा, यानी आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा। हमको पता है कि अभी सिलेबस अभी नहीं निकला है, फिर भी हम इस चैप्टर का ये जो संख्या पद्धति है, हम बात कर रहे हैं क्लास नाइन मैथमेटिक्स, ओके, संख्या पद्धति से जितने भी मल्टी चॉइस क्वेश्चन यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, हम एग्ज़ाम से पहले यानी जो एग्ज़ाम आपका नवंबर या दिसंबर में फर्स्ट टर्म का होने वाला है, आपका हम पहले यहाँ पर तैयारी पूरा करा दे रहे हैं, ठीक है, इस चैप्टर से। और हम हर चैप्टर का जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, कोशिश रहेगा मेरा कि जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन निकलेंगे सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा देंगे। यहाँ तक कि अगर हम पूरी डिटेल में आपको हर चैप्टर तो बताएंगे, इतना डिटेल बता देंगे कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का जवाब आप खुद देने के कैपेबल हो जाएंगे, चाहे वो पूरे चैप्टर से कहीं भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ ले। जैसे इस चैप्टर की बात करते हैं, संख्या पद्धति को इतना डिटेल में पढ़ा देंगे कि इस चैप्टर से हज़ारों क्वेश्चन अगर निकल जाएँ तो हज़ारों क्वेश्चन का आप जवाब दे सकते हैं, जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ तक तो आपको पता है कि टर्म वन पर जो एग्ज़ाम होगा वो आपका नवंबर या दिसंबर में होगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, फोर्टी मार्क्स के होंगे, ठीक है। तो चलिए इससे पहले हम इसके इस चैप्टर के बारे में चर्चा कर लेते हैं, फिर बाद में हमने इस क्वेश्चन को करना है, ठीक है। स्टूडेंट्स, आपको पता है प्रकृत संख्या किसे कहते हैं? प्रकृत संख्या या प्राकृतिक संख्या बोलो तो जैसे इसका उदाहरण हम ले रहे हैं, जितने भी काउंटिंग नंबर्स होते हैं, जैसे वन टू, गिनती की जो भी संख्याएं होती है, ये सारे नंबर्स आपके प्राकृतिक संख्या यानी प्रकृत संख्या कहलाती हैं, जो भी गिनती में जो भी संख्याएं आती है। अगर हम बोलेंगे सबसे छोटा प्राकृतिक संख्या कौन सा है तो वन है, और सबसे बड़ी प्राकृतिक प्राकृतिक बोलो या प्रकृत बोलो संख्या कौन सी है तो वो है अनंत। मतलब सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या निकाला नहीं जा सकता, इसलिए सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या क्या है? अनंत है। एग्जाम में पूछ देगा तो आप आराम से जवाब दे सकते हैं। अब हम बात करते हैं पूर्ण संख्या। देखो ये जो गिनती की संख्या होती है इसमें जीरो छुटा हुआ है, अगर इसमें जीरो भी शामिल कर देते हैं, zero one two three four five इस तरह से शामिल कर देते हैं, तो ये एक आपका पूरा पूर्ण संख्या कहलाता है। जीरो जब शामिल हो जाता है तो इस पूरे संख्याएं को क्या बोलते हैं? पूर्ण संख्या। अब हम आते हैं पूर्णांक। देखो पूर्णांक क्या है, जैसे जीरो लिख दिए, वन लिख दिए, टू लिख दिए, थ्री लिख दिए, फोर लिख दिए, फाइव लिख दिए, और ये चलता जा रहा है, यानी ये पूर्ण संख्या जितना भी लिख दिए। और इधर क्या लिख दिए, ऋणात्मक प्राकृतिक संख्या लिख दिए, minus three, minus two, minus one, ठीक है।
चलता जाएगा इधर, ठीक। तो ये हमारा ये जो आप कॉम्बिनेशन देख रहे हैं, ये जो कॉम्बिनेशन देख रहे हैं, ये सारा आपका पूर्णांक कहलाता है। पूर्णांक में क्या किया जाता है, आपका ऋणात्मक प्राकृतिक संख्या भी आ जाता है, साथ में धनात्मक प्राकृतिक संख्या भी आ जाता है और साथ में जीरो भी आ जाता है, ठीक। अब आपको बता दें कि पूर्णांक कितने प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार के, एक तो ऋणात्मक पूर्णांक हो गया, जैसे माइनस थ्री माइनस टू, जो भी माइनस वाले हैं ऋणात्मक पूर्णांक, और जो पॉजिटिव धनात्मक पूर्णांक है यानी बिना माइनस वाले धनात्मक पूर्णांक होते हैं। आपको यहाँ पर बता दें संख्या रेखा क्या होता है, जैसे ये संख्या रेखा है, इसमें क्या होता है, जितने भी नंबर्स होते हैं सारे नंबर्स होते हैं, like minus three minus two minus one zero one two three, है ना, इस तरीके से चलता जाता है। आपको बता दें इसमें जितने भी आपके रियल संख्या होती है, रियल नंबर होते हैं, वो सारे संख्याएं इसमें होती है। रियल संख्या मतलब रियल नंबर मतलब वास्तविक संख्या, जितने भी वास्तविक संख्याएं होती है सारे वास्तविक संख्या इस संख्या रेखा के अंदर होते हैं, ठीक है। हम डिटेल में बात करेंगे थोड़ा सा। अब हम बात करते हैं पूर्णांक के बारे में, पूर्णांक के बारे में सॉरी बात कर ली। अब हम परिमेय संख्या, देखो परिमेय संख्या यानी ऐसी संख्या जिसको आप p बाई क्यू के फॉर्म में, p बटा क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। यहाँ पर जो p होते हैं और q होते हैं वो आपका पूर्णांक से यानी इंटीजर्स यानी पूर्णांक को एक्चुअली इसको हम पूर्णांक को आई से डिनोट करते हैं, ठीक। ये जो पी क्यू होते हैं ये आपका पूर्णांक, इनका संबंध किससे होता है, पूर्णांक से होता है। पी क्यू बिलोंग्स आई मतलब बिलोंग्स आई मतलब ये जो पी क्यू का रिलेशन है वो इंटीजर्स यानी पूर्णांक से है। जहाँ पर जो जहाँ जहाँ ये जो डिनोमिनेटर होता है यानी हर इसको ऊपर वाले को अंश बोला जाता है, नीचे वाले को हर बोला जाता है, और हर कभी ज़ीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, ठीक। तो ऐसे संख्या को हम लोग परिमेय संख्या कहते हैं। फिर से सुनो, ऐसी संख्या जिसको आप p बटा क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, जहाँ p और q क्या होता है, p और q का संबंध पूर्णांक से है और q जो है नॉट इक्वल टू ज़ीरो यानी q ज़ीरो के बराबर नहीं है। जैसे उदाहरण के लिए क्या ले सकते हैं, जैसे वन बाई टू ये आपका परिमेय संख्या है, माइनस वन बाई टू ये भी परिमेय संख्या है, माइनस थ्री बाई टू ये भी आपका परिमेय संख्या है, जीरो बाई वन ये भी परिमेय संख्या है, टू बाई थ्री ये भी परिमेय संख्या है, फोर बाई फाइव ये भी परिमेय संख्या है। ध्यान रखिएगा वन बाई ज़ीरो तो ये आपका परिमेय संख्या नहीं होता, क्योंकि परिमेय संख्या होने के लिए आपके पास कम से कम दो कंडीशन होना चाहिए। जैसा पहला कंडीशन है कि बटा के फॉर्म में होना चाहिए, दूसरा कंडीशन है कि जो नीचे वाला डिनोमिनेटर है यानी हर है वो कभी ज़ीरो के इक्वल होगा ही नहीं। तो यहाँ पर तो हर ज़ीरो हो गया, इसलिए ये परिमेय संख्या वन बाई ज़ीरो क्या है, परिमेय संख्या नहीं है, ठीक है। ये भी चीज़ क्लियर है।
अब हम बात करते हैं अपरिमेय संख्या। अपरिमेय संख्या ऐसी संख्या जिसको आप p बाई क्यू के फॉर्म में, यानी इस बाई के फॉर्म में नहीं लिख सकते, जहाँ पर जो पी क्यू होते हैं वो बिलोंग्स करते हैं, यानी उनका संबंध पूर्णांक से होता है और क्यू जो है ज़ीरो के बराबर नहीं होता। तो ऐसी संख्या जिसको आप बटा के फॉर्म में नहीं लिख सकते वैसी संख्याएं को आप परिमेय संख्या कहलाते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे जितने भी रूट के अंदर होते हैं, जैसे रूट टू है, रूट थ्री है, रूट फाइव है, रूट सिक्स है, ये सारे जो नंबर्स हैं ये आप परिमेय संख्या कहलाती हैं। जैसे अगर देखा जाए तो रूट फोर का आप आराम से वर्गमूल निकाल सकते हैं टू, तो इसलिए रूट फोर आपका अपरिमेय संख्या नहीं है क्योंकि इसका वर्गमूल आसानी से निकल जाता है। ये रूट फोर क्या है, आपका परिमेय संख्या है। ठीक है, तो यहाँ पर एक चीज़ और बता दी, जितने भी प्राकृत संख्या हो, पूर्ण संख्या हो, वो सारे पूर्णांक हो, सारे आपके परिमेय संख्या कहलाते हैं। या सिंपली ऐसे बोलते हैं जितने भी पूर्णांक हैं, क्योंकि प्रकृत संख्या और पूर्ण संख्या दोनों पूर्णांक के अंदर आ गया, तो जितने भी पूर्णांक संख्याएं हैं वो सारे आपके परिमेय संख्या कहलाते हैं। लेकिन सारे परिमेय संख्या पूर्णांक संख्या नहीं कहलाते। जैसे सारे परिमेय संख्या पूर्णांक संख्या क्यों नहीं कहलाते, जैसे थ्री बाई टू आपका परिमेय संख्या तो है लेकिन ये पूर्णांक संख्या नहीं है। आई बस में पूर्णांक है नहीं है ना, तो इसलिए याद रखिएगा इस चीज़ को कि सारे परिमेय, सारे पूर्णांक संख्या परिमेय संख्या कहलाती है, लेकिन सारे परिमेय संख्या पूर्णांक संख्या नहीं कहलाती है। थ्री बाई टू ये आपका परिमेय संख्या है लेकिन ये पूर्णांक संख्या नहीं है, क्योंकि पूर्णांक संख्या होने के लिए नीचे में क्या छुपा रहता है, सबके नीचे वन छुपा रहता है। ये भी चीज़ क्लियर है। अपरिमेय संख्या भी समझ गए, ठीक, क्लियर है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। अब हम एक बार बात कर लेते हैं कि परिमेय संख्या जो होते हैं उनका दशमलव प्रसार कैसा होता है। तो परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार समझ लेते हैं। जैसे परिमेय संख्या जैसे हम ले लेते हैं वन बाई टू और वन बाई थ्री, इसको हम लोग भाग दे के देखते हैं तो वन पॉइंट ज़ीरो दिए तो यहाँ पर टेन टेन कट गया। अब यहाँ पर इसको सॉल्व करते हैं, वन पॉइंट दिए ज़ीरो थ्री थ्री जो नाइन, टेन में नाइन गया वन, फिर जीरो थ्री थ्री जो नाइन, टेन में नाइन गया, टेन में नाइन गया वन, फिर पॉइंट के बदले ज़ीरो थ्री थ्री जो नाइन, टेन में नाइन गया वन। यहाँ पर सिचुएशन जो है और यहाँ पर जो सिचुएशन है दोनों सिचुएशन अलग है। है तो ये भी है तो दोनों परिमेय संख्या, तो है तो ये दोनों परिमेय संख्या, लेकिन यहाँ पर अगर हम दशमलव प्रसार का बात करेंगे तो ये बाबू आपका शांत दशमलव है। ये क्या है, वन बाई टू का जो दशमलव फॉर्म निकला शांत दशमलव है।
अच्छा, शांत दशमलव कैसे है ये, ये समझते हैं पहले। देखो वन बाई टू बराबर क्या आया, ज़ीरो पॉइंट फाइव। यहाँ पर शांत इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि यहाँ पर आपका जो शेषफल है वो ज़ीरो हो गया, ठीक। और यहाँ पर ये भी आपका परिमेय संख्या है, लेकिन यहाँ पर इसको शांत नहीं बोल सकते हैं क्योंकि शेषफल यहाँ पर ख़त्म नहीं हो रहा है। फिर सॉल्व कीजिएगा, फिर आगे बढ़ाइएगा, शेषफल बढ़ता जाएगा। और वन बाई थ्री बराबर क्या आ रहा है, ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री थ्री, क्योंकि यहाँ पर शेषफल बढ़ता जा रहा है, शेषफल ख़त्म नहीं हो रहा है, तो इसलिए थ्री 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 चलता ही जाएगा। तो यहाँ पर दस, यहाँ पर जो परिमेय संख्या वो उसका दो रूप है, उसका दशमलव दो फॉर्म में है। एक तो शांत दशमलव है और इस, इस तरह का जो दशमलव होता है इसमें पॉइंट के बाद जो डिजिट होते हैं वो रिपीट होते हैं, तो इसको बोलते हैं अशांत, अशांत आवर्ती। ठीक, याद रहेगा ये चीज़, अशांत आवर्ती। तो कुल मिलाकर आपको पता चल गया कि परिमेय संख्या का दशमलव का दो फॉर्म होता है। एक तो शांत होता है क्योंकि पॉइंट के बाद डिजिट इसमें नहीं बढ़ता, और इसमें पॉइंट के बाद डिजिट रिपीट होते हैं, बढ़ते रहते हैं, इसलिए वो एक डिजिट बढ़े या दो डिजिट बढ़े लेकिन रिपीट हो रहे हैं, इसलिए इसको अशांत आवर्ती कह रहे हैं। समझ गए, क्लियर, दो फॉर्म हो गया। अब हम बात करते हैं अपरिमेय संख्या का दशमलव फॉर्म कैसा होता है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये जो वन बाई थ्री बराबर ज़ीरो पॉइंट थ्री होते हैं, थ्री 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 और चलते जा रहे हैं, इसको हम लोग सिंपली छोटे फॉर्म में ऐसे भी लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट थ्री दिए, इस पे बार ब्रैकेट दे दिए। इसका बार ब्रैकेट का मतलब कि थ्री थ्री आपका रिपीट हो रहा है। अब हम बात करेंगे अपरिमेय संख्या का दशमलव फॉर्म कैसा होता है। इसका जो दशमलव फॉर्म होता है वो इस तरह होता है, zero point two zero two double zero two एक दो तीन जीरो टू चार एक दो तीन चार जीरो टू, और इस तरह से ये चलते जाता है। इसमें आपस में जो डिजिट है ये चलते जाते हैं और साथ में कोई भी डिजिट रिपीट नहीं होती हैं। अपरिमेय संख्या का दशमलव फॉर्म इसी प्रकार होता है। इसका दशमलव फॉर्म अशांत तो होता ही, साथ में अशांत और अनावर्ती, अशांत अनावर्ती का होता है। अपरिमेय संख्या का डेसिमल फॉर्म हमेशा कैसा दशमलव फॉर्म, दशमलव जो रूप होता है वो आपका अशांत अनावर्ती होता है, याद रहेगा। इसमें क्या होते हैं, इसमें आपके चलते जाते हैं, एकदम चलते जाएगा, रुकेगा कभी नहीं, एकदम चलते जाएगा, ठीक है। और साथ में डिजिट्स जो हैं रिपीट भी नहीं होते हैं, इसलिए इसको अशांत अनावर्ती कहते हैं। देख सकते हैं डिजिट रिपीट नहीं हो रहा है, टू है फिर जीरो आ गया, फिर टू आ गया, फिर जीरो जीरो आ गया, रिपीट नहीं हो रहे हैं, एक ही डिजिट बार बार नहीं लिखा रहा है। अब आपको बता दें सिंपली वास्तविक संख्या के बारे में आपको पता होगा।
जितने भी संख्या आते हैं सारे संख्या का एक एक साथ ले लो, ये वास्तविक संख्या हो। मान लो एक थैला है आपके पास, इस थैले में सारे संख्या भर दिया आपने, भर दिया आपने प्रकृत संख्या भी डाल दिया, आपने पूर्ण संख्या भी डाल दिया, आपने पूर्णांक भी डाल दिया, आपने परिमेय संख्या भी डाल दिया, अपरिमेय भी संख्या आ गया। तो ये सारे जो फॉर्म बना इसी को बोलता है वास्तविक संख्या। यानी हर एक परिमेय संख्या भी वास्तविक संख्या, हर एक अपरिमेय संख्या भी वास्तविक संख्या, हर एक पूर्णांक वास्तविक संख्या, जितना भी सारे नंबर्स क्या कहलाते हैं, वास्तविक संख्या। क्लियर? छोटा फॉर्म में इसका जो डिफिनेशन होता है तो हम लोग सिंपली छोटे फॉर्म में जो डिफिनेशन बोलते हैं, क्योंकि परिमेय संख्या के अंदर जितने भी पूर्णांक होते हैं सारे आ जाते हैं। परिमेय संख्या के अंदर आपका परि प्रकृत संख्या भी आ जाते हैं, पूर्णांक भी आ जाते हैं, इंटीजर्स यानी पूर्णांक भी आ जाते हैं, पूर्ण संख्या भी आ जाती हैं परिमेय संख्या के अंदर। तो इसलिए हम लोग वास्तविक संख्या का जब हम लोग डिफिनेशन बोलते हैं तो हम लोग लिखते हैं सभी परिमेय, सभी परिमेय व अपरिमेय संख्या व अपरिमेय संख्याओं के समूह, संख्याओं के समूह, संख्याओं के समूह को वास्तविक संख्या कहते हैं। ठीक है, याद रहेगा ये सब सारे चीज़। याद रखिएगा, कोई भी दो परिमेय संख्या के बीच में अनंत परिमेय संख्या निकाली जा सकती है। कोई भी दो परिमेय संख्या के बीच में अनंत संख्याएँ होती है। ठीक है, क्लियर है। कोई भी दो संख्या अगर दे देता है, दो और तीन दे देता है और बोल रहा है उनके बीच में परिमेय संख्या निकालने, कोई एक परिमेय संख्या बोलेगा तो इन दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड दे दोगे तो ये आ जाएगा आपका पाँच बटा दो। तो ये जो पाँच बटा दो आया, इन दोनों के बीच एक परिमेय संख्या निकल गया। ठीक, कह रहा हर के परिमेयकरण का तात्पर्य क्या है। हर का परिमेयकरण मतलब क्या होता है, जैसे टू बाई रूट टू। अगर नीचे हर में अगर हर का परिमेयकरण करना मतलब हर में जो रूट है उसको हटा देना, उसका परिमेयकरण कर देना। हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, रूट टू को ऊपर से भी मल्टीप्लाई, नीचे भी मल्टीप्लाई। तो यहाँ पर टू रूट टू और रूट टू को रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे टू हो जाएगा। तो यहाँ बोलेंगे कि हम हर का क्या हो गया, आपका परिमेयकरण हो गया। हर का क्या हो गया, परिमेयकरण। ठीक है, हर का परिमेयकरण कैसे हो गया, क्योंकि यहाँ से रूट हट गया आपका। ऐसे आपको देखो, ऐसे आपको अभाज्य संख्या के बारे में पता है, जैसे दो, तीन, पाँच, ये सारे नंबर अभाज्य संख्या, जो भी संख्या खुद से और एक से कट जाए वो सारे संख्याएँ अभाज्य संख्या कहलाती है। जैसे अभाज्य संख्या के बारे में बात करें, जो खुद से भी कटे, एक से भी कटे और, और कोई दूसरे नंबर से भी कट जाए। जैसे चार दो से भी कटता है, एक से भी कटता है और चार खुद चार से भी कटता है। ठीक है, तो ये खुद से भी कटता है, एक से भी कटता है और दूसरे नंबर से भी कटता है, इसलिए ये भाज्य संख्या कहलाता है। ठीक है, घातांक के नियम क्या है इसको आपको पढ़ लेना है। जैसे a to the power m, into a to the power n. याद रखें ए का जो वैल्यू होगा वो बड़ा होगा जीरो से, तो उस केस में बेस सेम रहता है तो पावर क्या होता है, जुड़ जाता है, ऐड हो जाता है। जैसे ए एम है और डिवाइड है a to the power n, a to the power m divided by a to the power n, इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, यानी इसका मतलब हुआ ए पे पावर एम और यहाँ पर ये जो एन है ये पॉजिटिव में ऊपर जाके निगेटिव में हो जाएगा। कुल मिलाकर अगर हम देखा जाए, तोड़कर अगर आपको समझाएं तो a to the power m by a to the power n, यहाँ पर a to the power m into one by a to the power n लिख सकते हैं। यहाँ पर a to the power m, अब ये ऊपर नीचे था ऊपर जाएगा तो माइनस एन हो जाएगा, बेस सेम रहता है तो पावर जुट जाता है, तो m plus minus minus n. तो यही चीज़ हमने यहाँ पर आपको बताया कि ऐसा केस होगा तो इन दोनों का डिफरेंस हो जाएगा, इन दोनों का अंतर यानी एम माइनस एन। ठीक, अगर ए पे पावर एम है और उस पूरे पे पावर एन है तो इन दोनों को मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी गुना हो जाएगा, यानी a to the power m n. ठीक, अगर a to the power minus m है तो हम क्या बोलें, उसको लिख सकते हैं one by a to the power m. ऐसा है तो ऐसा लिख सकते हैं, ऐसा है तो ऐसा लिखेंगे, इसको ऊपर ले जाएंगे तो फिर पॉजिटिव से निगेटिव हो जाएगा। ठीक, यहाँ तक तो क्लियर है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है।
फरमाते मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
अभाज्य संख्या भाज्य संख्या भी समझ गए।
क़यामत के निकल अगर नफली होना तो अल्लाह
यहाँ पे हम क्वेश्चन नंबर वन बात करते हैं, निम्न में से कौन परिमेय संख्या। देखो रूट थ्री जो है ये इसका स्क्वायर रूट, इसका वर्गमूल नहीं निकाला जा सकता, यानी ये अपरिमेय संख्या है। क्या है? अपरिमेय संख्या, क्योंकि इसका इसका वर्गमूल नहीं निकाल सकते। पाई आपका पता है ऑलरेडी कि पाई आपका एक्सेप्शन केस में है, आप अपरिमेय संख्या है। जीरो बाय फोर और फोर बाय ज़ीरो में कन्फ्यूजन हो रहा होगा कौन परिमेय संख्या, तो आपको बताएं परिमेय संख्या का कंडीशन होता है कि ऐसी संख्या जिसको आप पी बाय क्यू के फॉर्म में यानी बटा के फॉर्म में लिख सकते हैं और आपका हर कभी जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। और तीसरा किस होता है कि ऊपर और नीचे दोनों किससे उनका संबंध क्या होता है, पूर्णांक से होता है, यानी पूर्णांक मतलब आई से होता है। तो यहाँ पर फोर बाय ज़ीरो तो होगा नहीं, क्योंकि यहाँ पर हर जीरो के बराबर हो गया, जो कि पॉसिबल नहीं है, तो ये सही आंसर है। निम्न में से कौन परिमेय संख्या तीन और चार के बीच, देखो तीन और चार के बीच अगर कोई एक परिमेय संख्या निकालना है तो इन दोनों को जोड़कर दो से डिवाइड दे दो, वो इसका आंसर हो जाएगा। सिक्स रूट फाइव गुना रूट फाइव बराबर है, देखो सिक्स रूट फाइव और रूट फाइव बराबर, देखो रूट फाइव को अगर रूट फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव हो जाएगा, रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री हो जाएगा, छः पंचे तीस।
कर चुके तो लोगों ने अपने माल
ठीक, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा
सामान कैदी थे।
थर्टी, कहीं पर नहीं दिया,
शुरू हो गई। इतने में एक सहाबी रज़ी अल्लाह वहाँ अर्ज़ किया,
खैर यहाँ पर ये आंसर है इसका ऑप्शन डी थर्टी है, ठीक। Five plus root five, five minus root five, इसको ए मान लो, इसको बी मानो, इसको ए मानो। अब जाहिर सा बात एक बार ए मान लिए बी मान लिए तो क्या अलग अलग होगा।
तमाम
A plus B A minus B बराबर फार्मूला होता है ए स्क्वायर, यानी ए की जगह फाइव स्क्वायर बी की जगह रूट फाइव का स्क्वायर।
अर्ज़ किया, मैं सामान खरीदता रहा और बेचता रहा।
तो यहाँ पर पाँच का स्क्वायर पच्चीस और रूट फाइव का स्क्वायर फाइव। रूट फाइव अगर रूट के है, है और पूरे पर स्क्वायर है तो स्क्वायर भी हटेगा रूट भी हटेगा, तो यहाँ आंसर हो जाएगा बीस।
वफा दफ़ा हाफिज़ बताता हूँ। उन्होंने
वन बाई रूट टू के हर का, वन बाई रूट टू के हर का परिमेयकरण करना, हर में कितना है आपका रूट में, तो रूट को हटाना, परिमेयकरण करना मतलब रूट में हट, रूट को हटाना, तो ऊपर भी रूट टू से मल्टीप्लाई, नीचे भी रूट टू से, तो रूट टू बाई टू हो जाएगा।
बाद एक
तो सही आंसर ऑप्शन बी।
तकरीबन तीन चांदी हुई।
ये कह रहा है दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल हमेशा निम्न में से क्या होता है। देखो दो परिमेय तुम ले रहे हो, जैसे ले लो कोई भी वन बाई टू ले लो, टू बाई फोर ले लो, इसका जो भी आएगा, जो भी संख्या आएगा वो परिमेय संख्या ही आएगा। जैसे वन गुना टू, वन को लिख सकते हैं ना वन बाई वन, तो वन भी परिमेय संख्या है, टू को लिख सकते हैं ना टू बाई वन, तो टू भी परिमेय संख्या, वन टू। अब इनका प्रोडक्ट जो आएगा वो भी तो परिमेय संख्या ही आएगा, टू को लिख सकते हैं ना टू बाई वन, तो इसका सही आंसर ये है, ठीक। दो परिमेय संख्या गुणनफल हमेशा निम्न से क्या होता है, तो परिमेय संख्या होता है।
एक शख्स।
जीरो। नेक्स्ट देखते हैं पाई किस प्रकार की संख्या, तो पाई यहाँ पर आपका पाई प्राकृत संख्या भी नहीं है, पूर्ण संख्या भी नहीं है, परिमेय संख्या भी नहीं है, तो इसमें से कोई नहीं। पाई एक्चुअली क्या है, अपरिमेय संख्या है। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thanks for watching this video.